ये खाली यहाँ पर चलता है जय श्री राम के राज, बाकी क्या चलेगा बाबा साहब का राज। तो देख तेरा आगे राख हो गया।
शाहिल ने राम जी का पोस्टर फाड़ा, फिर ram mandir को दिया गाली, अब यूपी पुलिस करेगी इलाज। शाहिल ने क्यों फाड़ा राम का नाम? राम का नाम कौन कर रहा है बदनाम? आखिरकार क्यों फैलाई जा रही है इतनी नफरत? क्यों भड़क रहा है देश का मुसलमान? देश में एक तरफ खुशी का माहौल है तो दूसरी तरफ कुछ लोग हैं जो अपनी राजनीति चमकाने में लगे हैं। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि ram mandir के बनते ही विपक्षियों के सीने पर जैसे सांप ही लौट गए हैं। कोई मंदिर जाने से इनकार कर रहा है तो कोई मंदिर के बनने पर ही सवाल कर रहा है। बाईस जनवरी को पूरा देश हर्षोल्लास के साथ ayodhya में ram mandir के भव्य उद्घाटन का जश्न मना रहा है। वहीं कुछ लोग इस जश्न में खलल डालने की कोशिश कर रहे हैं। मंदिर के उद्घाटन की जोरों शोरों से तैयारियां की जा रही हैं। हर कोई राममय हो चुका है, लेकिन देश के कुछ लोग इस मौके पर भी नफरत की राजनीति करने से बाज नहीं आ रहे। आइए आपको पूरी खबर बताते हैं। आज की इस हमारी वीडियो में आप लास्ट तक बने रहिएगा। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले अगर आप एक सच्चे hindu हैं तो सब्सक्राइब करें fact mantra चैनल को और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर लगाएं ताकि कोई भी वीडियो मिस ना हो। दोस्तों, ram mandir का भव्य उद्घाटन हो चुका है। ram mandir के प्राचीर से पीएम मोदी ने अपने भाषण में कहा कि दिव्य भारत, भव्य भारत और एक अदम्य अद्भुत भारत की शुरुआत श्री राम से होगी। लेकिन कुछ लोग श्री राम को ही भला बुरा कह रहे हैं। ऐसे लोग ये भूल जाते हैं कि नफरत फैलाने और राजनीति करने वालों से तो इस धरती के लोग हैं, लेकिन उनसे नफरत करने के चक्कर में हम जिस भगवान का अपमान कर रहे हैं वह तो सर्वशक्तिमान है, जो सब कुछ देखता है। अब जरा ये क्लिप देखिए।
ये खाली यहाँ पर चलता है जय श्री राम के राज, बाकी क्या चलेगा बाबा साहब का राज। तो देख तेरा आगे राख हो गया।
दोस्तों, इस लड़के का नाम साहिल है। हालांकि यह muslim नहीं है, लेकिन कास्ट सिस्टम की नफरत में यह लड़का यही भूल गया कि जिनका अपमान ये कर रहा है वह कोई इंसान नहीं, बल्कि बाबा भीमराव अंबेडकर जी का नाम लेकर यह लड़का श्री राम जी के पोस्टर को फाड़ता नजर आ रहा है। लेकिन शायद इसे यह मालूम नहीं कि बाबा अंबेडकर जी भी भगवान श्री राम को मानने ही वाले थे। यह देश का वो यूथ है जो पूरी तरह से गुमराह हो चुका है, जिन्हें ना अपने देश के बारे में पता है ना अपने धर्म के बारे में। ये तो बस किसी की कही बात पर यकीन कर लेते हैं। देश की ज्यादातर जनता ऐसी है। ram mandir क्या बना, लोगों ने अपने अपने मुद्दे उठाने शुरू कर दिए। हर कोई सिर्फ इसी मुद्दे पर बोलकर लाइमलाइट में आने की कोशिश कर रहा है। ram mandir के बनने से तो कई लोग नाखुश हैं और इसी के साथ वह एक और मुद्दा उठा रहे हैं और कह रहे हैं कि ram mandir जहां बनना चाहिए था वहां बनाया ही नहीं गया। फिर आखिर क्यों ram mandir के उद्घाटन की इतनी खुशियां मनाई गईं? कुछ लोग कह रहे हैं कि जिस जगह पर सालों से बाबरी मस्जिद थी, जिस जगह के लिए इतने लोगों ने संघर्ष किया और अपनी जान तक गंवा दी, वहां तो श्री राम मंदिर बना ही है। आप भी जरा सुनिए क्या कहना है इन महाशय का।
रामलला को स्थापित भी कर दिया। अब रामलला को उठा के तो अपने ओरिजिनल मंदिर में ले जा रहे हैं, तीन किलोमीटर दूर जो बन रहा है, मस्जिद की एक एकड़ जमीन जो है, सवा एकड़, वो हमको दे दिया जाए, हम लोग छोटी सी मस्जिद बना लें, बगल में muslim आबादी भी है, तो कोई दिक्कत नहीं, मंदिर वहां से तीन किलोमीटर दूर बन रहा है। बाबरी मस्जिद पे जब मंदिर बन ही नहीं रहा है तो हम तो यही उम्मीद कर रहे हैं कि वो अरब के अच्छे दोस्त हैं, दुनिया भर के मुसलमानों की बात करते हैं, तो भारत के मुसलमानों।
इनका कहना है कि ram mandir जहां बनना चाहिए था वह बना ही नहीं, बल्कि उस जगह से तीन किलोमीटर दूर ram mandir को बनाया गया है। बाबरी मस्जिद जिस जगह पर थी, ram mandir को उस जगह बनाया ही नहीं गया, बल्कि बाबरी मस्जिद से तीन किलोमीटर दूर बनाया गया है। इन जनाब का तो ये भी कहना है कि उस जगह मंदिर बना ही नहीं तो क्यों ना वहां पर मस्जिद ही बना दिया जाए, क्योंकि मोदी जी अरब के मुस्लिम्स को इतना ज्यादा प्यार देते हैं तो हिंदुस्तान के मुसलमानों के लिए ये काम तो कर ही सकते हैं। दोस्तों, ऐसी अफवाहें कई दिन से उड़ाई जा रही हैं कि ayodhya में ram mandir जिस जगह बनाया गया वह विवादित जगह से तीन किलोमीटर दूर है, जबकि इस बारे में किसी तरह के कोई सबूत किसी के पास नहीं है। यहां तक कि ट्विटर पर मोहम्मद जुबैर जैसे कई लोग ने तो इस बात को खुद ही कबूला है कि मंदिर उसी जगह पर बनाया गया है जहां बाबरी मस्जिद थी। मोहम्मद जुबैर ने ट्वीट कर कहा कि विपक्षी नेता और social media users Google map का एक स्क्रीनशॉट शेयर कर दावा कर रहे हैं कि ayodhya में ram mandir का निर्माण बाबरी मस्जिद की विवादित जगह से तीन किलोमीटर दूर किया गया है। असल में यह दावा गलत है। ram mandir उसी जगह पर बना है जहां बाबरी मस्जिद को ध्वस्त किया गया था। मोहम्मद जुबैर अक्सर ही अपने विवादित बयानों को लेकर चर्चा में रहते हैं, लेकिन इस बार उन्होंने ram mandir को लेकर इंटरनेट पर फैलाई जा रही झूठी खबर पर एक तंज कसा और सबको गलत साबित कर दिया। देश के कई विपक्षी नेता मंदिर उद्घाटन में जाने से इनकार कर चुके। उसके पीछे की वजह भी साफ है। अपनी राजनीति को चमकाने के लिए भगवान श्री राम का भी अपमान करने से बाज नहीं आ रहे हैं। जरा आप भी सुनिए।
ram mandir का उद्घाटन।
सर, ram mandir का उद्घाटन है, क्या ram mandir उद्घाटन में आप लोगों को सर आमंत्रण मिला है, जाएंगे?
नहीं जाएंगे।
नहीं जाएंगे सर?
ना।
ये कोई पहले विपक्षी नेता नहीं है, बल्कि इनसे पहले कई नेताओं ने ram mandir के भव्य उद्घाटन में शामिल होने से इनकार कर दिया। इनकार की वजह साफ है। जनता के दिल में भगवान श्री राम के उद्घाटन की वजह से जो छवि मौजूदा सरकार की बन चुकी है, उससे जलन और उनको गलत साबित करने के लिए सभी विपक्षी नेताओं ने ram mandir से दूरी बना ली है। लेकिन शायद वो भूल रहे हैं कि भगवान का आशीर्वाद जिसके सर पर होता है उसे कोई मात नहीं दे सकता। मंदिर को लेकर कौन राजनीति कर रहा है और कौन सच में ram mandir के भव्य उद्घाटन का जश्न सच्चे दिल से मना रहा है, कहना मुश्किल है, क्योंकि राजनेताओं का कोई भरोसा नहीं। लेकिन जनता सच्चे दिल से अपने ईश्वर का स्वागत कर रही है और पूरे हर्षोल्लास से ram mandir के उद्घाटन के जश्न को मना रही है। देश का हर युवा, हर बुजुर्ग, हर वक्त राममय हो चुका है। फिर चाहे वह hindu हो या कोई मुसलमान, सिर्फ नफरत की राजनीति करने वाले ही भगवान श्री राम के मंदिर के उद्घाटन से परेशान है, वरना देश के कई लोग एक साथ मिलकर भगवान श्री राम का भव्य स्वागत करने के लिए बेकरार हैं। हर कोई अपने धर्म और जाति को छोड़कर भगवान श्री राम का दिल खोलकर स्वागत कर रहे हैं। जरा आप भी देखिए।
मानस की एक चौपाई है, बिन पग चले सुने बिन काना, कर बिन करे करम विद नाना, आनंद ही सकल रस भोगी, बिन वाणी वक्ता बड़ जोगी। एक राम है घर घर लेटा, एक राम है दशरथ बेटा, एक राम है जगत प्रचारा, एक राम है जग से न्यारा।
आपने देखा कैसे एक बुजुर्ग मुसलमान भी इस बात को मान रहे हैं कि भगवान श्री राम सबके ही परमेश्वर हैं। हर भारतीय इनकी बातों से इत्तेफाक रखता है। दूसरी तरफ पाकिस्तान से भारत आई सीमा हैदर जो पूरी तरह से हिंदूमय हो चुकी हैं, वह भी राम के आने का इंतजार कर रही हैं और राम नाम का जाप उन्होंने जारी रखा है।
मेरी झोपड़ी के भाग आज खुल जाएंगे, राम आएंगे।
यही तो खूबसूरती है हमारे देश की। हम सब मिलकर किसी भी त्यौहार का जश्न तो मनाते ही हैं। हालांकि जिन्हें नफरत फैलानी होती है वह हिंदू हो या मुसलमान, वह सिर्फ अपना उल्लू सीधा करना जानते हैं। ram mandir के भव्य उद्घाटन का जश्न मनाने के लिए 22 जनवरी के दिन देश के ज्यादातर राज्यों में सरकारी छुट्टी का भी ऐलान हुआ। इस छुट्टी से भी कुछ लोग खुश हैं तो कुछ लोगों को 22 जनवरी के दिन मिली इस छुट्टी से भी परेशानी हो रही है। जी हाँ, फ्री की छुट्टी से भी लोगों को दिक्कत हो रही है, लेकिन सिर्फ इस वजह से क्योंकि ये छुट्टी ram mandir के भव्य उद्घाटन के जश्न के तौर पर मिली है। जी हाँ, आपको बता दें कि महाराष्ट्र के एक कॉलेज में 4 लॉ स्टूडेंट ने कोर्ट में एक पिटीशन डाली जिसमें लिखा गया कि 22 जनवरी के दिन राज्य में दी गई छुट्टी सेकुलरिज्म के लिए खतरा है। दरअसल 22 जनवरी को देश के बाकी कई राज्यों में ही महाराष्ट्र ने भी पब्लिक हॉलिडे डिक्लेयर किया था और राज्य के सभी क्लासेस की छुट्टी भी कर दी गई थी, जिसके बाद 4 लॉ स्टूडेंट्स ने बॉम्बे हाई कोर्ट में एक पिटीशन तक डाल दिया। दोस्तों, आपको बता दें कि 22 जनवरी के दिन महाराष्ट्र के साथ साथ उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड में भी सरकारी छुट्टी का ऐलान किया गया है और इसके अलावा सेंट्रल ऑफिसेज को भी आधे दिन की छुट्टी दे दी गई है। 22 जनवरी के दिन ayodhya में ram mandir का भव्य उद्घाटन देखने को मिलेगा। सिर्फ भारत ही नहीं बल्कि भव्य ram mandir के उद्घाटन का जश्न दुनिया के कई देशों में मनाया जा रहा है। मॉरिशस में भी 22 जनवरी के दिन ayodhya में ram mandir के भव्य उद्घाटन के लिए सभी राम भक्तों को 2 घंटे की छुट्टी देने का ऐलान किया गया है। दोस्तों, ram mandir के भव्य उद्घाटन के उपलक्ष्य पर मिली इस छुट्टी को लेकर आपका क्या सोचना है, हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। और इसके साथ साथ ये भी जरूर बताइए कि आपने जब ram mandir के उद्घाटन को देखा तो आपकी भावनाएं क्या है। अपनी भावनाओं को व्यक्त करें या जय श्री राम का नारा जरूर कमेंट में लगाएं और सब्सक्राइब हमारे चैनल को जरूर कीजिए।
दोस्तों, आपको स्क्रीन पर दो और वीडियोस दिखाई दे रही हैं, जिसे देखने के लिए स्क्रीन पर क्लिक करें।